तो आप देख रहे हैं कि जगह-जगह से ऐसी खबरें आ रही हैं कि अब कोरोना महामारी के दौर में जब बच्चे घर पर हैं तो उनकी स्कूल ने उनके लिए डिजिटल क्लासेस शुरू कर दी है। और आपके बच्चे, कई पेरेंट्स कहते थे कि बच्चे मोबाइल का दुरुपयोग कर रहे हैं, मोबाइल पे घंटों बिता रहे हैं, लेकिन अब ऐसा दौर कोरोना महामारी ने दिखाना शुरू कर दिया है कि मोबाइल का उपयोग अब स्टडी के लिए हो रहा है। विदेशों में होता था, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर अब शुरू हो गया है। अजमेर शहर के अंदर भी हो रहा है। DPS स्कूल है तबीजी के अंदर, वहाँ पे डिजिटल क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं और उनके जो बच्चे हैं वो अब घर पे ही रहकर क्लासें ले रहे हैं। अभिलाषा जैन है DPS स्कूल से, वो हमारे साथ जुड़ चुकी हैं और उनके साथ बातचीत कर लेते हैं कि इस, इस समय कोरोना महामारी के दौर में किस तरीके से क्लासेस इस समय चल रही है। मैडम, MTTV India पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है। मैं सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहूँगा कि इस वक्त DPS स्कूल किस तरीके से बच्चों की क्लासेस ले रहा है, डिजिटल क्लासेस चल रही हैं या किस तरीके से आप बच्चों को पढ़ाने, पढ़ा रहे हैं इस वक्त?
नमस्ते। जैसे कि आपने कहा था कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी हद तक बच्चे बहुत परेशान हो रहे हैं, घर पे बैठे हैं, उनका टाइम नहीं बीत रहा, पेरेंट्स भी बहुत परेशान हो रहे हैं कि क्या करें, स्कूल भेज नहीं सकते, घर पे रह नहीं पा रहे। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं अभिलाषा जैन, कोऑर्डिनेटर DPS Ajmer में, हम लोगों ने एक बहुत अच्छा सा एक यहाँ पे स्टेप लिया। हम लोगों ने ऑनलाइन स्टडीज़ स्टार्ट करी। इस ऑनलाइन स्टडीज़ के दौरान हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को लाइव क्लासरूम में कनेक्ट करते हैं। उनको ऐसा बिल्कुल फील नहीं होता कि वो घर पे बैठे हैं, उनको ऐसा लगता है वो अपनी क्लास टीचर के सामने ही बैठे हैं। वो टीचर से इंटरेक्ट करते हैं, बात करते हैं। टीचर को जो स्टार्टिंग में इंटरेक्शन सेशन होता है उनका, कि उनको कंफर्ट जोन में लेकर आता है, क्योंकि बच्चों के लिए भी एक नई चीज़ है कि कहाँ तो वो एक क्लासरूम में पढ़ रहे थे और कहाँ एकदम उनको मोबाइल पर पढ़ने के लिए बोला जा रहा है। तो उनको थोड़ा सा, छोटे बच्चे भी होते हैं तो वो ईजी वे में नहीं लेते, उनको लगता है कि ठीक है लाइक इस type of time pass, but teacher उनको ईजी जोन में लाके उनको अकेडमिक्स से जोड़ना स्टार्ट करती है। वो पूरा पूरा जैसे हमारा सिलेबस है वो हम लोगों ने डिसाइड कर रखा है टर्म वन का सिलेबस कि हम लोगों को two to three chapter cover करने हैं। टीचर्स उसको ऑनलाइन पढ़ाती है बच्चे को। बच्चे को अगर कोई कन्फ्यूजन होता है या उसे क्रॉस क्वेश्चनिंग करनी होती है तो वो टीचर से उसी समय ऑन द स्पॉट पूछ लेता है, because it's live classroom. जितने मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट मेरी क्लास में ट्वेंटी नाइन प्रेजेंट है तो मुझे दिख रहे होते हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट ट्वेंटी नाइन प्रेजेंट है मेरी क्लास में, मेरे सामने ट्वेंटी नाइन स्टूडेंट बैठे हैं, ये स्टूडेंट मुझसे इंटरेक्ट कर रहे हैं। और इनके किसी बच्चे को इंटरेक्शन करना होता है तो उन, उनके पास एक म्यूट अनम्यूट का बटन होता है, वो उसको अनम्यूट करके मैम से क्रॉस क्वेश्चनिंग भी कर सकता है कि मैम मुझे समझ में नहीं आया, आप मुझे वापस बता दीजिए।
जी। जी।
तो इस तरीके से हम लोग उसको ऐसा नहीं फील होने दे रहे कि वो घर पे बैठ के पढ़ रहा है। उसको उन बच्चों को सबको यही लग रहा है हम लोग क्लास में ही बैठ के पढ़ रहे हैं, मैम हमें पढ़ा रही हैं। प्लस उनको अब जैसे अब प्रॉब्लम आती है दूसरी कि हमने तो पढ़ा दिया बच्चों को, टीचर्स ने हमारी ने पढ़ा दिया, टीचर्स सब पढ़ा रहे हैं नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ तक, बट प्रॉब्लम ये आती है कि हमारे पास बुक्स नहीं है। सब पेरेंट्स कह रहे हैं हमारे पास बुक्स नहीं है, तो हम लोगों ने उसका भी साइडवेज निकाला। हमने हमारे जो पब्लिशर्स थे उनसे ई बुक मांगी, ई बुक मांग के सारे पेरेंट्स को उनके हमारे क्लास वाइज व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं, उन व्हाट्सएप ग्रुप में वो ई बुक शेयर करिए। अब पेरेंट्स का ये प्रॉब्लम भी दूर हो चुका है कि उनके पास बुक्स नहीं है, वो बुक्स नहीं खरीद सकते, लॉकडाउन है, शटडाउन है, हम कहाँ से लेकर आएँ। तो वो ई बुक के थ्रू हम जो चैप्टर उनको पढ़ाते हैं तो वो ई बुक में उसको रीड करवा सकते हैं बच्चे को कि ठीक है वो अपने लैपटॉप पे खोल के, मोबाइल में खोल के, जैसा भी उनको ईजी वे लगता है प्रिंट आउट निकाल के, वो उस ई बुक का प्रिंट आउट निकाल के उनको पढ़ाई करवा रहे हैं। अब होता है अब नेक्स्ट सेशन आता है तो उनका थ्योरी सेशन खत्म हो चुका होता है। उसके बाद टीचर्स जो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जो उन बच्चों को अवेल कराने होते हैं, वो टीचर उनको उनके व्हाट्सएप ग्रुप पे फोटो क्लिक करके शेयर करती है और लर्निंग के लिए देती है। इवन बुक एक्सरसाइजेज भी वो व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर देती है कि अब आप आपको, क्योंकि जैसा क्लासरूम पैटर्न चलता है वैसे हम लोग उनको मोबाइल के थ्रू, ऑनलाइन स्टडीज़ के थ्रू करा रहे हैं उनके लैपटॉप पे ऑनलाइन में।
जी। जी। अच्छा, तो इस समय जो तमाम आपके स्कूल के जो टीचर हैं, डीपीएस के जो टीचर हैं, वो वर्क फ्रॉम होम है या स्कूल में जाके क्लासेस हो रही है?
जी।
कैसा, कैसी व्यवस्था इस वक्त आप लोगों ने, सिस्टम किस तरीके से आप लोग इस समय बच्चों को क्लासेस का दे रहे हैं?
बिल्कुल। नहीं नहीं नहीं, ये सारा उनका टाइम स्केड्यूल दे रखा है हम लोगों ने 11 टू 1 ओ क्लॉक के बीच में इनका प्रॉपर टाइम टेबल बनाया बनाया गया टीचर्स का।
जी।
एवरी डे टू क्लासेस होती हैं हर क्लास में, जैसे आज इंग्लिश और ईवीएस की हुई है तो कल मैथ्स और हिंदी की क्लासरूम होगी, तो टू क्लासेस अलॉट करते हैं फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव मिनट्स की। और टीचर्स का time table, online time table बना हुआ है कि ऑनलाइन स्टडीज़ के लिए किस दिन किस टीचर को क्लासेज लेनी है वो स्केड्यूल करती हैं, पेरेंट्स को कोऑर्डिनेट करते हैं।
जी।
और ये लोग वर्क एट होम ही कर रहे हैं, जो वर्कशीट प्लान कर रहे हैं वो घर से ही करते हैं, बनाते हैं, व्हाट्सएप शेयर करते हैं। इवन काफ़ी पेरेंट्स ऐसे भी हैं जो इमरजेंसी ड्यूटीज़ पे हैं, जो कह रहे हैं कि हमसे कि हम 11 टू 1 ओ क्लॉक कलेक्ट नहीं कर सकते 11 से 1, तो हम लोगों ने उनके लिए भी एक फैसिलिटी प्रोवाइड करी है कि जो टीचर लाइव पढ़ा रही है वो टीचर उसका वीडियो भी बना रही है, वो वीडियो उनका हाँ तो रिकॉर्डिंग उनको उनके व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर रहता है।
जी, जी, जी।
तो इवनिंग में जब भी उनको टाइम मिलता है अपने बच्चों के साथ में, नाइट में ड्यूटी से फ्री होके आते हैं, तो वो अपने बच्चों को वो वीडियो दिखा देते हैं कि ठीक है बेटा आज मैम ने आपको ये पढ़ाया, तो उनका स्टडीज़ कहीं भी हैम्पर ना हो।
जी।
ये सब देखते हुए हम लोग चाह रहे हैं कि बच्चों का कैसे भी करके उनको उनका कंटेंट कवरेज क्लियर हो जाए। और इन भी इस इसके अलावा भी अगर कोई पेरेंट कहता है कि नहीं समझ में आया मैम आपकी लाइव क्लास में, तो हमने उसका भी साइडवेज निकाल रखा है कि वो पेरेंट इवनिंग में अलग से टीचर को कनेक्ट कर सकता है ऑनलाइन, और इंडिविजुअल बच्चे की भले एक बच्चे की क्लासों पर उस टीचर को लेनी पड़ेगी, क्योंकि थोड़ा सा जब तक हम अपने एफर्ट्स नहीं डालेंगे तो बच्चों का पूरा ग्रोथ रुक रहा है, पूरा सिस्टम रुक रहा है, वो ना पढ़ना चाह रहे हैं ना पढ़ाना चाह रहे हैं।
जी।
पेरेंट्स को भी लगता है जब तक स्कूल से कुछ नहीं आया तो क्या करें, पर जब स्कूल से आने लगे हैं तो पेरेंट्स भी इनिशिएटिव लेके नोटबुक मेंटेन कर रहे हैं, जो क्वेश्चन आंसर्स आ रहे हैं उनको लर्निंग करा रहे हैं। अब अब ये होता है कि हमने तो दे दिया, अब बच्चा पढ़ेगा कैसे?
जी, जी, जी।
तो बच्चे को जब तक टीचर टेस्ट अनाउंस नहीं करती ना तब तक कोई बच्चा नहीं पढ़ता। ये तो फैक्ट है कि जब तक मैम बोलेंगे ना बेटा कल टेस्ट है, तब तक कोई बच्चा लर्निंग नहीं करता। तो यहाँ पे ऑनलाइन और ओरल टेस्ट भी रख। हम्म।
जी, आपने और हमने सबने देखा है कि आपके और हमारे दौर में डिजिटल क्लासेस का दौर नहीं था, हमको तो किताबों की ज़रूरत पड़ती थी और मेरे हिसाब से आपको भी आ, वही दौर देखना पड़ा, लेकिन अब दौर बदल गया है।
हम्म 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 हम्म। जी बोलिए।
लेकिन एक बात मैं जानना चाहूँगा कि इस डिजिटल क्लासेस के दौर में बच्चों का और पेरेंट्स का रिस्पांस क्या आ रहा है इस वक्त आपको?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
क्या बच्चे वाकई जिज्ञासा लेकर पढ़ाई कर रहे हैं डिजिटल क्लासेस में?
सर आप देखिए अटेंडेंस अभी आज की एट प्रेजेंट अटेंडेंस, जैसे हमारे मैक्सिमम अटेंडेंस है थर्टी स्टूडेंट्स होते हैं एक क्लास में, ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन अटेंडेंस जा रही है एवरी डे। और जो बच्चे कनेक्ट नहीं करते ना, हम लोग उनको पर्सनली कॉल करके पूछ रहे हैं आप क्यों नहीं कनेक्ट कर रहे, तो माइट भी वो इमरजेंसी ड्यूटी वाले कुछ पेरेंट्स हैं जो बता देते हैं।
जी।
बाकी हमारी हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस जा रही है आउट ऑफ थर्टी स्टूडेंट, कई कई क्लास में तो थर्टी थर्टी स्टूडेंट्स बैठ रहे हैं, मतलब दे आर रेडी। उनको प्री स्केड्यूल होता है कि कल हमारे बच्चे की इलेवन ओ क्लॉक क्लास है और वो टेन थर्टी पे उनको फ्री करके टेन फोर्टी फाइव से कनेक्ट कर लेते हैं हम लोगों को कि मतलब इलेवन ओ क्लॉक से क्लास है, तो मतलब दे आर टेक इनिशिएटिव। अब ये हो गया कि पहले तो मोबाइल का मिस यूज़ हो रहा था, अब मोबाइल का यूज़ हो रहा है सही तरीके से, उनको भी अच्छा लग रहा है अगर अगर उपयोग हो रहा है। जी। हम्म।
अच्छा मैम, मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा कि इस कोरोना महामारी के दौर में जब हम कोरोना महामारी से बाहर निकल जाएंगे और सब चीज़ें नॉर्मल होने लग जाएंगी, हालांकि स्कूल जो है वो उनमें वक्त लगेगा ऐसा लगता है आंकड़ों को देखकर, लेकिन क्या जब कोरोना महामारी से हम बाहर निकल जाएंगे तो ये जो तकनीक है, ये तकनीक क्या जारी रहेगी?
हम्म। जी। जी। हम्म।
इस तकनीक का उपयोग लगातार चलता रहेगा अब आगे भी, या बस कोरोना महामारी तक ही डिजिटल की तकनीक रह जाएगी?
हम्म हम्म। सर देखो, अब तो ये ऐसी चीज़ हो गई है ना कि ये तो हम लोगों ने अब जब लॉन्च कर दिया तो हम आगे भी इसको कंटिन्यू कर सकते हैं।
जी।
जैसे कि हम लोगों ने अभी किया था, अभी किसी काफ़ी स्कूलों ने सिर्फ प्रमोट करा है बच्चों को, हम लोगों ने देखा ना प्रमोटेड प्रमोटेड लिखा आ गया। हमारे स्कूल ने स्पेशली ऑनलाइन रिपोर्ट कार्ड्स निकाली हैं, सारे बच्चों के मार्क्स ऑनलाइन गए हैं। मतलब आप घर बैठ के अपने बच्चे की एक एक पेरेंट ने अपनी रिपोर्ट कार्ड देखी है। तो वो चीज़ जब हमने स्टार्ट कर दी तो हम बंद तो नहीं करेंगे, और जब जो चीज़ स्टार्ट होती है वो कभी बंद होने के लिए नहीं होती है। और मैं तो चाहूँगी ये चीज़ कंटिन्यू रहे। कभी कोई पेरेंट एबसेंट भी रहता है तो टीचर्स भी आज की डेट में, क्योंकि टीचर्स भी इतनी टेक्नो सेवी नहीं थे और अभी ऐसे हो गया है तो टीचर्स भी बहुत ईजी जोन में, बहुत अच्छा लग रहा है उनको भी पढ़ाना, वो भी रेडी रहते हैं। तो ये चीज़ कंटिन्यू रहे तो बहुत अच्छी बात है।
अच्छा, तो मतलब आप कह रही हैं कि DPS स्कूल ने परिणाम जारी कर दिए हैं, रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं, बच्चों को, बच्चों ने अपने रिजल्ट देख लिए हैं?
हम्म हम्म बिल बिल्कुल ऑनलाइन टिकट गई है। एक एक बच्चे की इंडिविजुअल पीडीएफ फाइल अपलोड हुई है। पेरेंट अपना स्कॉलर नंबर और क्लासरूम डाल के, क्लास बच्चे का क्लास डाल के, स्कॉलर नंबर डाल के अपनी रिपोर्ट कार्ड उन्होंने बाकायदा ऑनलाइन देखी है। तो अब जो चीज़ हमने स्टार्ट करी है वो हम एंड कभी नहीं करेंगे, जो चीज़ स्टार्ट है वो आगे कंटिन्यू रहने को है। क्योंकि मैंने काफ़ी स्कूलों में देखा कि बच्चे सिर्फ प्रमोटेड लिखा आ गया है, प्रमोटेड प्रमोटेड प्रमोटेड, पर किसी ने रिपोर्ट कार्ड शो नहीं करी है, किसी ने मार्क्स शो नहीं करे। बट हमारी बाकायदा हमारी वेबसाइट पर आप अभी भी अगर चेक करेंगे तो वेबसाइट में चेक रिजल्ट आएगा न्यू के ऑप्शन से, आप अपने बच्चे का क्लास और स्कॉलर नंबर डालेंगे तो आप अपने बच्चे की पूरी की पूरी रिपोर्ट कार्ड देखकर प्रिंट भी निकलवा सकते हैं घर से ही। तो उससे ये हो गया कि पेरेंट्स को ये ना नहीं रहा कि हमारा बच्चा सिर्फ प्रमोटेड हुआ, मार्क्स क्या थे, क्या रिजल्ट दिया था उसने, क्योंकि एग्जाम समवॉट तक ख़त्म हो चुके थे उस समय तक, तो सारे बच्चों को मार्क्स अलॉट हुए हैं और सब बच्चों की रिपोर्ट कार्ड ऑनलाइन करी गई हैं।
इवन यहाँ तक कि
देखिए यही तकनीक का फ़ायदा है आपके और हमारे दौर में हमें बोर्ड के रिजल्ट का वेट करना पड़ता था कि कब बोर्ड RBSE सीबीएसई परिणाम जारी करे और कब आ, हम वेबसाइट खोलकर उनके अपना रोल नंबर डालकर परिणाम को देखें। लेकिन तकनीक है, टेक्नोलॉजी का फ़ायदा सब जगह उठाया जा रहा है और जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि परिणाम जारी हो चुका है।
एक और चीज़ जो हमारे स्कूल ने इस इस दौर पे स्टार्ट करी थी, जैसे कि काफ़ी ट्रांसफ़र केसेस आए थे हमारे नसीराबाद से, क्योंकि हमारा नसीराबाद बहुत नियरेस्ट जोन है। इवन अजमेर में भी सीआरपीएफ में काफ़ी ट्रांसफ़र पेरेंट्स आए हुए थे। अब उन लोगों का मानस था कि हमारे स्कूल में एडमिशन कराने का, तो हम लोगों ने उनके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और एडमिशन भी स्टार्ट करा था, तो वो भी अभी चल रहा है हमारा। हमारे अभी ऐसा नहीं है हमारे एडमिशन क्लोज हुए हैं, हमारे इस दौर में भी, इस टाइम में भी हमारे admission every day two to three admission daily हो रहे हैं।
जी।
क्यों? क्योंकि हम लोग ऑनलाइन, हम लोगों ने हर चीज़ बहुत ऑनलाइन अपडेटेड रखी है। रजिस्ट्रेशन पेरेंट ऑनलाइन कर सकता है, एडमिशन पेरेंट्स ऑनलाइन कर सकते हैं, वो फीस भी ऑनलाइन पे कर रहा है, एडमिशन फीस, और ऑनलाइन ही उसको हम क्लासेस अलॉट कर रहे हैं। मतलब उनको ये टेंशन नहीं है। एटलीस्ट आज जो पेरेंट आ रहे हैं, जो ट्रांसफ़र केस के पठानकोट में बैठे हैं, दूर बैठे हैं, वो लोग मुझसे कनेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि मैं एक एडमिशन इंचार्ज भी हूँ यहाँ पर, एज अ कोऑर्डिनेटर भी हूँ, तो वो लोग मुझसे कनेक्ट कर रहे हैं कि मैम हम आना चाह रहे थे, आने वाले थे अजमेर, मैं आ गया, मेरी फैमिली नहीं आई, बच्चा वहाँ बैठा है, एडमिशन कराना है, तो उनका एडमिशन भी हम लोगों ने ऑनलाइन कर लिया है। सारा जो रजिस्ट्रेशन है, आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे W W dot D P S Ajmer dot in, तो आपको रजिस्ट्रेशन रजिस्टर ऑनलाइन दिखेगा, वहाँ पे पेरेंट्स ऑनलाइन रजिस्टर करते हैं, फिर हम लोग उनसे कनेक्ट करके उनका एडमिशन कंफर्म करके उनको online WhatsApp group, online classes में लिंक करा देते हैं, जिससे कि बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन।
जी। अच्छा मैम, एक आखिरी सवाल और आ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा और समझना भी चाहूँगा कि राजस्थान सरकार ने और सीबीएसई ने जिस तरीके से कहा है कि बच्चों को प्रमोट करने की बात आ, बोली है, तो क्या आ, ये जो सरकार का जो फैसला है प्रमोट करने का बच्चों को दसवीं और बारहवीं को छोड़कर, क्या आपको लगता है वाकई बच्चों को प्रमोट करना चाहिए था?
हम्म बिल्कुल। हम्म नहीं, बिल्कुल जी। सर देखो, अब ये तो गवर्नमेंट के जो स्टेप गवर्नमेंट ने लिया है वो बच्चों के हित को देखते हुए दिया और सबको देखते हुए लिया है। आज अगर डायरेक्ट प्रमोट नहीं करते तो वो ये भी हो जाता कि अगर बच्चा आता है एग्ज़ाम देने के लिए तो कोविड नाइन्टीन जैसी जो बीमारी है जिसका अभी तक कोई इलाज इतना अच्छे से निकला नहीं है, कुछ पता नहीं चल रहा, उससे तो मैं देखते हुए कहती हूँ कि चलो कोई बात नहीं, हमारे बच्चे और हमारा देश सुरक्षित है, वो ज़्यादा ज़रूरी है इस चीज़ को देखते हुए। और एक नंबर कम और एक नंबर ज़्यादा से सर देखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क उससे पड़ता है कि आज हमारा जनरेशन है, हमारा यूथ है, वो बचा हुआ है।
हम्म।
आज हम देखें हमारे भारत में केसेस सबसे कम क्यों है, क्योंकि हमारे मोदी जी हमेशा इस चीज़ को कहते हैं मेरे लिए मेरी जनता इंपॉर्टेंट है। तो हम भी अगर इस चीज़ को अवॉइड करें कि अगर दो नंबर कम दो नंबर ज़्यादा अगर बच्चा प्रमोट भी हो जाता है तो ऐसा कोई इस चीज़ पे हम हमें बच्चों को प्रेशर भी नहीं करना चाहिए, ना गवर्नमेंट को करना चाहिए कि आपने ऐसा क्यों किया।
हम्म। ठीक।
तो मैं इस चीज़ के बिल्कुल फेवर में हूँ। आज की डेट में मेरे लिए इंपॉर्टेंट मेरी फैमिली है, मेरा देश है, मेरा परिवार है, उससे मैं आगे कुछ भी नहीं बोलूँगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया MTTV INDIA से जुड़ने के लिए। और जिस तरीके से देख रहे हैं आपकी पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना महामारी के दौर से गुजर रही है और देख रहे हैं आप कि किस तरीके से बच्चे डिजिटल क्लासेस के अंदर इस समय भागीदारी रह रहे हैं, पढ़ाई किसी की भी ना छूट जाए इसके लिए राजस्थान सरकार ने भी पूरी तैयारी कर ली है।
बिल्कुल। हम्म।
राजस्थान सरकार ने भी अब कई शिक्षकों को इस समय लगा दिया है कि जो डिजिटल कंटेंट है वो तैयार की जाए, यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर कंटेंट तमाम दिए जाएंगे। यहाँ देख रहे हैं आप कि किस तरीके से जितने भी निजी शिक्षण संस्थान हैं उन्होंने तो शुरू कर दिया है और हम यही जानने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन कहाँ पर किस तरीके से इस वक्त बच्चों को ये जो टाइम है कोरोना महामारी का उसका सदुपयोग इस वक्त बच्चों को करा रहा है। तो इसी कड़ी में आ, हम और भी स्कूलों से जानने की कोशिश करेंगे कि वहाँ पे इस वक्त क्या व्यवस्थाएं हैं, वो भी हम लगातार आपको दिखाते रहेंगे। लेकिन अभी के लिए केवल इतना ही, घर पर रहिए, सेफ रहिए, अपने बच्चों का और बुजुर्गों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए।